अगर आप ध्यान से देखें तो हर बच्चे में उसके माता-पिता के कुछ कैरेक्टर्स होते हैं। जी हाँ, माँ और बाप दोनों के कैरेक्टर्स। क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसा क्यों होता है? हमें बच्चों में रैंडम कैरेक्टर्स कैसे दिखते हैं जो एक ही माता-पिता से आते हैं? सरल भाषा में हम कह सकते हैं कि ऑर्गेनिजम्स में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के कारण ऐसा होता है। जी हाँ, इसका लॉजिक हमें जेनेटिक्स से मिल सकता है, लेकिन हम उसके डिटेल में नहीं जाएंगे। हम खुद को इसके लिए जिम्मेदार प्रमुख प्रोसेस तक ही सीमित रखेंगे। अब आप सोचते होंगे कि ऑर्गेनिजम्स में होने वाले बदलावों के लिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे जिम्मेदार हो सकता है। इसके लिए हमें एक बार फिर से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की डेफिनेशन देखना होगा। क्या आपको याद है वो क्या थी? चलिए मुझे आपकी मदद करने दीजिए। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन रिप्रोडक्शन का ऐसा प्रकार है जिसमें नए व्यक्ति को जन्म देने के लिए गैमीट्स का फ्यूजन होता है। अब यहां पर फ्यूजन ऑफ गैमीट्स शब्द हमारे सवाल का जवाब है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए है क्योंकि अगर हम कहें कि जाइगोट गैमीट्स की फ्यूजन से बनता है तो इसका मतलब है कि नए जन्मे व्यक्ति में कैरेक्टर्स का मिश्रण होगा। इसलिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को समझने के लिए हमें पहले गैमीट्स को समझने की जरूरत होगी। गैमीट सेक्स सेल्स होते हैं और पुरुषों और महिलाओं दोनों में अलग-अलग होते हैं। क्या आप जानते हैं कि उन्हें क्या कहते हैं? जी हाँ, ये शब्द हम देख चुके हैं। मेल गैमीट को स्पर्म कहते हैं, जबकि फीमेल गैमीट को ओवम कहते हैं। उनको पढ़ने के लिए हमें सबसे पहले Reproductive system पर एक नजर डालने की जरूरत है। इससे हमें यह पता चलेगा कि गैमीट्स कैसे बनते हैं और ये हमें फर्टिलाइजेशन प्रोसेस को बेहतर ढंग से समझने में मदद करेगा। तो इस वीडियो में हम male reproductive system के बारे में जानेंगे। शुरू करने के लिए हम उस जगह को देखते हैं जहां पर स्पर्म्स बनते हैं। इन ओवल शेप के स्ट्रक्चर्स जो दोनों तरफ हैं, हम उनकी बात कर रहे हैं। इस एक स्ट्रक्चर को टेस्टिस कहते हैं और दोनों के पेयर को टेस्टीज कहते हैं, या केवल एक पेयर ऑफ टेस्टिकल्स। अब ये सिस्टम का एक जरूरी हिस्सा है और इनकी रक्षा करने की जरूरत है, तो इसलिए इन पर स्किन का एक कवर होता है जो बैग की तरह एक स्ट्रक्चर बनाता है। और क्या हमारे पास इसका कोई नाम है? जी हाँ, बैग जैसे स्ट्रक्चर को स्क्रोटम कहते हैं। इसलिए स्क्रोटम एक पाउच है जिसमें टेस्टिस होते हैं। अब बने हुए स्पर्म्स को फीमेल शरीर तक पहुंचने के लिए ट्रैवल करना होगा, तो कौन ये निश्चित करेगा कि स्पर्म्स टेस्टिस के बाहर जाएं? ये जिम्मेदारी इन कॉइल्स द्वारा ली जाती है जिन्हें हम यहां देख सकते हैं। इसे एपिडिडिमस कहते हैं और इस जोड़ी को एपिडिडिमाइड्स कहते हैं। फिर मांस स्पर्म्स को इस सिंगल कनेक्टिंग लंबी कॉइल तक ले जाता है। इसे वास डेफरेंस कहते हैं। वास डेफरेंस इसे और आगे कहां ले जाएगा? सीधे शरीर के बाहर? जी नहीं, वो इसे इजैकुलेटरी डक्ट्स नामक एक चीज तक ले जाएंगे। लेकिन इजैकुलेटरी डक्ट कहां जाता है?
ये एक ऐसे डेस्टिनेशन की ओर जाता है जहाँ पर स्पर्म्स एक पौष्टिक फ्लूइड के साथ मिल जाते हैं। एक सेकेंड रुकिए, हम किस तरह के फ्लूइड की बात कर रहे हैं और यहाँ इसकी ज़रूरत क्यों है? बेसिकली स्पर्म्स को ज़िंदा रहने के लिए पोषण की ज़रूरत होती है। इसके अलावा उन्हें अपने रास्ते में आने वाले एसिडिक कंडीशन से बचने की भी ज़रूरत होती है। इसलिए अलग अलग ग्लैंड कुछ ज़रूरी सिक्रीशंस को सिक्रीट करके ये काम करते हैं। पहला वाला है सेमिनेफरस ट्यूब्यूल्स। ये एक फ्लूइड को सिक्रीट करता है जो स्पर्म्स को पोषण देने में मदद करता है। क्या आप इस बल्ब जैसी स्ट्रक्चर को देख सकते हैं? ये प्रोस्टेट ग्लैंड है जो प्रोस्टेट फ्लूइड को सिक्रीट करने में मदद करता है। अब स्पर्म्स फ्लूइड में तैरते हुए यूरेथ्रा तक पहुँच जाते हैं, जहाँ से उन्हें शरीर के बाहर रिलीज़ किया जा सकता है। जरा रुकिए, सभी सिक्रीशन अभी तक कंप्लीट नहीं हुए हैं। ये मटर के शेप में पाए जाने वाले ग्लैंड एक और ज़रूरी सिक्रीशन करते हैं। इसे कूपर्स ग्लैंड या फिर बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड कहते हैं। अब इस सिक्रीशन के साथ सीमन कंप्लीट है। सीमन बस स्पर्म्स को ले जाने वाला फ्लूइड है। इसे यूरेथ्रा द्वारा ले जाया जाता है, जो पीनिस में होता है। अब ये स्पर्म्स Female Reproductive system तक पहुँचेंगे और सभी स्पर्म्स में से केवल एक ही ओवम को फर्टिलाइज कर पाएगा। लेकिन एक बात बताइए, इस सिंगल स्पर्म के स्ट्रक्चर को देखते हुए क्या आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये एक यूनिसेल्यूलर स्ट्रक्चर है या फिर एक मल्टीसेल्यूलर स्ट्रक्चर है? ये एक सिंगल सेल है। हालाँकि ये सिंगल सेल का स्ट्रक्चर नहीं लगता है, लेकिन स्पर्म निश्चित रूप से यूनिसेल्यूलर है। इसके हेड रीजन में न्यूक्लियस होता है। उसके बाद इस मिडिल पार्ट में माइटोकॉन्ड्रिया है, जो तैरने के लिए एनर्जी देता है। लेकिन फिर फ़िज़िकल रूप से तैरने में कौन मदद करेगा? ये इस टेल रीजन का काम है। टेल तैरने की एक्टिविटी में मदद करती है। अब हम Male Reproductive system के बेसिक्स को समझ चुके हैं। मुझे इस प्रोसेस को जल्दी से वापस दोहराने दें। स्पर्म्स टेस्टिस द्वारा प्रोड्यूस होते हैं। एपिडिडिमिस नामक कॉइल का मास स्पर्म्स को वास डिफरेंस में ले जाता है, जो एक लंबा कॉइल होता है। वहाँ से ये इजैकुलेटरी डक्ट तक जाता है, जहाँ ये पौष्टिक फ्लूइड्स के साथ मिल जाता है। वहाँ से ये यूरेथ्रा तक पहुँच जाता है और कूपर ग्लैंड से सिक्रीशन के बाद सीमन पूरी तरह से बन जाता है। तो हम फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस से पहले क्या सीखेंगे? बेशक Female Reproductive system. इसके बारे में अधिक जानने के लिए हमारा अगला वीडियो देखें।